आपका पसंदीदा जानवर आपके बारे में काफी कुछ बता सकता है, अगर वो बात कर सके तो, तो अपना पसंदीदा जानवर चुने और जाने की आपकी सूपर पावर क्या है? तेन दुआ, अगर आपको ये खूपसूरत जंगली बिल्लिया पसंद है, तो आप शायद एक आजाद और वास्तविक जीवन जीने की ख्वाहिश रखते हैं, आपको अकेली समय बिताना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए जब बात दोस्ती और रोमैंटिक रिष्टों की आती है, तो आपके स्टेंडर्ट काफी हाई होते हैं, आप बिना किसी कोशिश के लोगों के बीच एक हीरे की तरह चमकते हैं, आप एक महान, स्टाइलिस्ट, डिजाइनर या व्यापारी बन सकते हैं, क्योंकि आपको मुकाबला पसंद है और आपका टेस्ट काफी एस्थ आप भले ही जाहिर न करते हों, लेकिन आप कहीं न कहीं रिस्क और अडवेंचर पसंद करते हैं, हिम्मत, शिष्टता और प्राकरतिक आकरशन शक्ती आपकी सुपर पावर है, अगर आपको लगता है कि आपके जीवन में चमकीले रंग और नए अनुभाउं की कमी है, तो अपने पसंदीता चानवर से प्रेड़ना लीजिए, शिष्टता और धैरे से अपने सपनों का पीछा कीजिए, जैसे ये जंगली बिली अपने शिकारका करती है, खरगोश आपके आसपास के लोगों को आप खरगोश से भी ज्यादा प्यारे लगते होंगे, वल्नरेबिलिटी आपकी सुपर पावर है, आपके दोस्तों को हमेशा आपके प्यार दुलार और सहरे की जरूरत होती होगी, कोजीनेस, पीस और एकसेप्टेंस को रेडियेट करनी की व हुए हैं, इसलिए आप एक महान डॉक्टर, मनो विज्यानिक, समाज सेवक आदी बन सकते हैं, हालां कि कुछ लोग आपकी अच्छाई का फाइदा उठा सकते हैं, तो शायद ये अपनी बाउंडरीस को डिफेंड करने का समय है, या फिर आप पहले से खत्रों को महसूस कर के अपने पसंदीदा चानवर की तरह भाग भी सकते हैं, लोमडी, अगर आपको लोमडी पसंद है, तो आप में रह समयी करिश्मा और सुन्दरता है, जो दूसरे लोगों को अगरशित करता है, आप मान से खेर फेर का पता लगा सकते हैं, इसलिए दूसरों को आपका भरो आले लोगों के साथ रहना पसंद करते हैं, और नए टैलेंट्स की खोज का मजा लेते हैं, आप अपनी स्वाभाविक जोशीली वाइप्स की वज़े से एक अच्छे संगीत निर्माता, इवेंट मैनेजर या आर्ट एक्सपर्ड बन सकते हैं, आप रोमांच की तलाश नह जिराफ एक सच्चे और क्रियेटिव इंसान की पसंद होता है, आप सामन्य चीजों को अलग नजरिये से देख सकते हैं, आप अपनी इस पश्ट आत्माभिवक्ती से अपने आसपास के लोगों को अश्चेरे करते रहते हैं, वो बस आपके बारे में समझ नहीं पाते हैं, आप बोरियत से बहुत डरते हैं, इसलिए आपके काफी शौक और रूचियां हैं जो सबसे अलग हैं, आप एक शांदार इंवेंटर, ट्रावलर और डिसकवरर बन सकते हैं, और अपने नए विचारों से समाज को काफी फाइदा पहुँचा सकते हैं, ज्यादा तर लोगो के लिए आभारी महसूस करते हैं और आपको बेशर्ट प्यार करते हैं, भेडिया, अगर आपको ये जानवर पसंद है तो द्रिड़ता और बुद्धी मानी आपकी सुपर पावर है, जद अदर लोगों के विपरीद आप अपनी डार्क साइड का सामना करने से नहीं डरते आप अपनी कमजोरियों को पहचानते हैं और समझते हैं कि जिन्दगी में हमेशा सब कुछ संतोश में नहीं रहता है, आपके ये गुण आपको दोस्ती और रमांटिक रिष्टों में एक वफादार और मैच्वर साथी बनाते हैं, जब कुछ ठीक नहीं होता तो आप सब क पुछ ठीक होने का दिखावा नहीं करते, जीवन में मुश्किलों को पार करना आपका नैच्रल टैलेंट है, वोल्फ वाइब्स आपको लीडर्शिप स्किल्स पैदा करने और एक महान बॉस या प्रभावशाली व्यक्ति बनने में मदद करता है, भालू, आप अच्छे स हो जाता है और काफी दानी हो जाते हैं, जिससे आप ओवर इटिंग, ओवर रियक्टिंग और कभी-कभी दूसरों के लिए ओवर प्रोटेक्टिंग भी हो जाते हैं, लेकिन अगर आप जीवन में सामंजस से चाहते हैं, तो आपका विक्तित्व, दृड़, विचारशील और आजाद हो जाता है, आपकी स्थिर उर्जा और निष्ठा फैमिली बिजनस, स्टाट अप और कंस्ट्रक्शन के लिए एकदम सही है, भालू की तरहे आपके एक्टिव पीरियद और पैसिव मॉमेंट्स होते हैं, जब आप उत्साहित मैसूस करते हैं और जब आपको अ आम तोर पर महान माता पिता बनते हैं, क्योंकि वे प्रियजनों की देखभाल और रक्षा करने के लिए हमेशा तयार रहते हैं, रकून, जिग्यासू और चापलूस, आप शायद अपने आसपास के लोगों के सभी राज जानते हैं, लेकिन आपके राज कोई नहीं जानता आपको तब तक चैन नहीं मिलता जब तक आप पहिलियों को हल नहीं कर लेते, इसलिए आपका जीवन एक जासूसी कहानी की तरह है, जिसके आप मेन इन्वेस्टिगेटर हैं, कुछ लोगों को लग सकता है कि आप बहुत ज्यदा व्यागुल हैं, लेकिन आपको ये कामों के लिए एकदम सही है, जहां लोग रहस्यों की जाच और मानावधिकारों की रक्षा करते हैं, जब रिष्टों की बात आती है, तो इस तरह के लोगों में आपकी खास रूची होती है, लेकिन कभी-कभी आपका बरताव शक्की और ओवर प्रोटक्टिव हो सकता है, याद रखें, हर इंसान की अपनी सीमाए होती है, घोड़ा, आपकी सूपर पावर आपके खुपसूरत बाल है, मजाक था भई, आपकी सूपर पावर अकलमंदी और लची लापन है, आप जीवन को इंप्रेशन्स की एक वाइल्ड स्ट्रीम की तरह देखते हैं, उन में से कुछ आपको खुश करते हैं, कुछ आपको दुखी करते हैं, लेकिन आपके लिए सबसे महतोपूर्ण चीज है आपके आजादी और आत्म निर्भरता, इसलिए आप आगे बढ़ते रहते हैं और किसी भी पच्चतावे या लगाव से बचना मुनासिब समझते हैं, जो आ साप रास्ते में महान लोगों और अफसरों से टकराते हैं, इसलिए आपको पहले से प्लानिंग करने में ज्यादा जिजकने की जरूरत नहीं है, टूरिजम या होटल बिजनेस और सभी तरह के ट्रेवल एडवेंशर के फील्ड में केरियर बनाना आपकी डैनमिक अपनी तवचा बदलता है, वैसे ही आप नियमित रूप से अपने विक्तित्व को बदलते हैं और दूसरों के साथ साजा करते हैं, आपसे बात करने से उपचारात्मक प्रभाव पड़ता है और दूसरों को प्रेणा मिलती है, आपसे बात करने के बाद आपके दोस्त अक और फाइनेंशियल एनलिस्ट हो सकते हैं, आप में गजब का सेंस ओफ यूमर है, कला और संगीत में भी आपका टेस्ट शानदार है, चुकि अन्य लोगों के इमोशन्स को पढ़ना आपका नैचुरल टैलन्ट है, इसलिए आप जानते हैं कि किसी भी पार्टी में अच्छे ह और संगीत से कैसे जान डालनी है, साही, मोटी तवचा और आत्मविश्वास आपकी सुपर पावर है, आप एक युद्धा की तरह धैरे और जुनून के साथ मुश्किलों का सामना करते हैं, आप खुद पर अफसोस और शिकायत नहीं करते, अपनी जबान का पक्का होना औ अपका रवया आपको ज्यादा काम करने के लिए प्रेरित कर सकता है, आपको हर वक्त दुनिया को अपने कंधों पर लेकर चलने की जरूरत नहीं है, बस अपनी दयालू और कोमल आत्मा से जुड़े रहें, जो आपके कबच के नीचे छिपी है, और इसे निडर होकर दुन करतिक रूप से आप में दुनिया की खोच करने और हसी खुशी अपनी जिन्दगी बिताने की ख्वाहिश होगी, आशावाद आपका दूसरा नाम है, यहां तक कि आप दुनिया के सबसे संजीदा इनसान को भी मुस्कुराने के लिए मजबूर कर सकते हैं, आप जहां भी जाते हैं, लोगों का भला करते हैं, आपके लिए शो बिजनस और मनोरंजन के ख्षेत्र में कैरियर एक अच्छा आप्शन हो सकता है, जब आप कमरे में चलते हैं तो साधरन चीज़े जैसे नाचना, खेलना या सिर्फ चिल करना लेजन्डरी एडवेंचर में बदल जाते हैं, हो सकता है कि कभी-कभी ये आपको परिशान करता हो, कि लोग आपको गंभीरता से नहीं लेते, याद रखें, किसी के दिल को बिगलाने की शक्ती दुनिया की सबसे बड़ी सूपर पावर है, वेल, अपने पसंदीदा जानवर की तरह, आपको दुनिया लहरों के प्र पाइन टेस्ट रखते हैं, और आप एक अच्छे संगीतकार या गायक हो सकते हैं, जब बात समाज में घुलने मिलने की आती है, तो आप दुनिया के सबसे बातोनी इंसान नहीं हैं, लेकिन आप ऐसा महोल बना देते हैं, जो लोगों को आत्मविकास में न्यूक्त होने औ और तब आपको शब्दों की जरूरत नहीं रहेगी